आज हम बहुती सीरियस टोपिक पर बात करने वाले हैं कि कैसे आप रनिंग करके अपनी बोडी को चमतकारी फाइदे दे सकते हैं आप लोग बहुत बार सोचते होंगे कि अगर हम रोज रनिंग करते हैं तो हमारी बोडी पर क्या एफेक्ट पड़ेगा, क्या असर होगा क्या हमारी बोडी स्टोंग हो जाएगी, क्या हमारे मसल से स्टोंग होंगे, क्या हमारी लेक से स्टोंग हो जाएगी, सुबह खाली पेट दोनना चाहिए या भरे पेट दोनना चाहिए और running करने के बाद हमें क्या पीना चीए क्या running करने से height बढ़ सकती है एसे कई सवालों के जवाब आज के इस video में बताने वालों कि अगर आप सिर्प 30 दिनों तक सही तरीके से running कर लेते हो तो आपको running के चमतकरी फाइदे मिलने वाले है और running करने का सही तरीका क्या है वेसे तो बहुत सारी exercises होती है सरीर को feet रखने के लिए पर एक simple running करके भी आप अपने सरीर को feet और healthy रख सकते हैं और आपके सरीर के 100% बिमारिया भी दूर हो सकती है जीम जाने के पेसे नहीं है सरीर को feet रखना चाहते हो तो सुनो मेरे गरिबो भाईयों बस 5-6 मिनेट के वीडियो है वीडियो को आखिरी तक जरूर देखना क्योंकि वीडियो के आखिरी में 4 golden चीज़े बताई जाएगी तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो सबसे वेला फाइदा है कि जब आप running करते हैं आपके पेर हर दिन strong होते जाते हैं और साथ ही आपके ग्लूट्स भी strong होते जाते हैं आपके हेम इस्ट्रिंग भी मजबूत होते हैं और बातरही फीट होने की तो जब आप running करते हो तो इससे आपको भूख अच्छी लगती है आप खाना अच्छा खापाते हैं और रनिंग करने से आपका खाना भी सही से डाइजेस्ट होने लगता है रनिंग करने का दुसरा फाइदा है कि जब आप रोज रनिंग करेंगे तो रनिंग करने से हमारे सरीर में HGH बढ़ता है यानि हुमन ग्रोथ हर्मोन और जब ये ग्रोथ हर्मोन बढ़ेगा तो आपका कमजोर सरीर भी स्ट्रोंग होने लग जाएगा और एक चित की इससे आपको हाइट बढ़ाने में भी मदद मिल सकती है बहुत सारे लोग पुछते हैं कि हाइट बढ़ाने के लिए क्या करें तो भाईया हाइट बढ़ाने के लिए आप रनिंग करो और पुलप्स भी कर सकते हो रनिंग करने का तीसरा फाइदा रोज पांचे वजे रनिंग करने निकलो गये तो आपके पेर मजबूत होंगे और पेर मजबूत होने के साथ साथ आपकी बोडी में टेस्टोस्टेरोन बड़ी तेजी से बढ़ने लगेगा और अगर टेस्टोस्टेरोन बढ़ने लगेगा तो पूरी की पूरी बोडी की ग्रो बिल्कुल नहीं है आप सुबह 5-6 बजे उठके रनिंग करने निकल जाओ अगला फाइदा रनिंग करने का है कि इससे आपको नीन बड़ी गहरी आएगी जो लोग सोते समय करवट बदलते रहते हैं गहरी नीन नहीं आती है तो रनिंग करने से आपको रोज गहरी नीन आने लगेगी अगला फाइदा है स्टुडेंट्स के लिए क्यूकि रनिंग करने से आपके प्रोड़क्टिवीटी में और आपके मानसिक स्वास्ते में सुधार आता है साइकोनोमिक बुलेटीन और रिवीव की रिसर्च के हिसाब से अगर रोज रनिंग करते हो तो इससे आप दिन के प्रोड़क्टिवीटी बढ़ाने में मदद करती है एसा इसलिए क्यूकि व्यायाम आपको मानसिक और सारीरिक दोनों तरह की उत्तेजना देता है रनिंग की वज़े से आप रोज सुभा जल्दी उठने लगोगे और पूरे का पूरा दिन आपका बोत अच्छा ब पोडेसियम ये सब भी बाहर निकलाते हैं और हमारी मसल्स भी कमजोर होने लगती है और आपने बहुत लोगों को देखा होगा कि रनिंग के बाद वो अपनी बोडी को पानी पीके या ORS या इलेक्टरल लेके रिहाइडरेट कर लेते हैं पर उनमें सिर्प उन लोगों को इलेक्टरलाइट मिलते हैं और एनरजी का में सोर्स काप्स होते हैं तो इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप रनिंग करते हैं तो आपको एक्सेलारेट का आईसो टोनिक एनरजी ड्रिंक लेना चीए जिसमें एसेंसियल सोल्ट जैसे सोडियम, पोटेसियम मेगनेसियम, इलेक्टरोलाइट के साथ सा 30 ग्राम काप्स भी होता है और काप्स अब होत जरूरी होते हैं बोडी को एनरजी देने के लिए और इस एनरजी ड्रिंक को लेने से बोडी को इनरजी बूस्ट मिलता है जिससे आप रनिंग करते समय ठकोगे नहीं और इसके करने का एक इससे आपको सुभा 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 तरो ताजगी का आनन्द मिलेगा आपका मूड सुभा सुभा से फ्रेस होगा और आप दिन भर एनरजेटिक रेप आओगे और आप हमेसा पोजीटिव फिल करते हैं फास्ट रनिंग के लिए कौन सा फल खाना चीए तो उसके केले आप केले को खा सकते हैं एक दो केले आप रनिंग से पहले खा के निकली है दो हजर बारा में हुई एक रिसर्च के मुताबिक रनिंग से पहले केला खाना बेहतर होता है रिसर्च से ये भी पता चला कि केला खाने से बहुत सारे स्वास्तिलाब भी होते हैं केला विट कारण है कि इन्होंने कई सालों से रनिंग की है और रनिंग करने से आपकी उमर भी लंबी हो जाती है जो इंसान 80 साल जीने वाला है वो रनिंग और व्यायाम करके अपनी उमर को 20 साल बढ़ा सकता है अगला फाइदा है आपके दिल के लिए और आपके खुन के लिए हर रोद 30 मिनेट की रणिंग आपके रीदय रोग के जोखिम को कम कर सकती है आज कल सुनने को मिल रहा है कि बहुत सारे लोगों को हटाटेक हो रहा है तो रोजाना कम से कम 30 मिनेट दोणने से दिल की सेहत में सुधार हो सकता है क्योंकि ये आपके heart को ज़्यादा improve करता है और blood circulation को भी बेहतर बनाता है मैं आपको बता दू कि एक इंसान के सरीर में कुछ हो ना हो पर blood circulation चलता है रहना चीए अगर आपको सुबह जल्दी उठने के आदत नहीं है तो आपको सुरुवात में कुछ दिन तकलिपे हो सकती है लेकिन यकिन मानना दो-तिन दिन के बाद आपको आदत पड़ जाएगी जादा से जादा हुआ तो एक हपता इसके बाद खूदी बिना अलाराम के सुबह उठने लोग हो गया अगर किसी के पेर में चोट लगी है या दोणने में कोई परिशानी होती है तो वो टेहल सकते हैं क्यूंकि वोकिंग करना भी आपके लिए फाइदे मन साबित होता है इसके बाद आप एक्सरसाइट कर सकते हैं जैसे स्ट्रेचिंग इस एक्सरसाइट को करने से आपके पूरे सरीर की कसरत हो जाती है और आप पुरा दिन एक्टिव मेहसूस करते हैं इसमें आपको सरीर की मांसपेशियों को थोड़ा खिचाव देना होता है ये काम आप जोगिंग करने के बाद पार्क में भी कर सकते हैं और घर लोटके भी 15-20 मिनेट में आप स्ट्रेचिंग पूरी कर सकते हैं बस इसके बाद आपको नहादो के अपने काम पे चले जाना है रोजाना रनिंग करने से आपका इम्यून सिस्टम मजबूत होता है और दिल से लेके फेपडों तक आपकी पूरी सेहत को जवरदस्त फाइदे मिलते हैं दोनना भले ही एक हलकी काडियो एक्सरसाइज में आता है ये चार गोल्डन रूल्स है अगर आप दोडते हैं तो आपनी बोडी पोस्चर का ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है दोडते हुए बोडी को सीधा रखना है और हाथ अपकी कमर के लेवल पे होने चीह है जब आप नीचे की तरप आगे को दोड रहे हो तब अपने सरीर के उपरी हिस्से को थोड़ा जुका सकते हो ज़्यादा तेज ना दोडे हेल्थी रहने के लिए जब आप दोडते हैं तो इस बात का ध्यान रखे कि बहुत तेज ना दोडे इससे आप बहुत जल्दी ठक जाएंगे और ज़्यादा देर तक रणिंग नहीं कर पाएंगे इसलिए एक नॉर्मल स्पीड मेंटेन करते हुए रणिंग करें नमबर थ्री डी हैडरेशन से बचे रणिंग शुरू करने से कुछ दिर पहले पानी पीना सही होता है और जैसा मैंने बताए एकसेल आरेट आइसो टोनिक ड्रिंक सही होता है क्योंकि दोड़ते वक्ते काफी पसीना निकलता है और अगर आप पानी नहीं पीते हैं या एनर्जी ड्रिंक नहीं लेते हैं तो डी हेडरेशन हो सकता है इसके साथ ही कोसिस करें कि सुबह को जल्दी रणिंग करें नमबर फोर जूतों का रखे खास ध्यान रणिंग करने में सबसे जरूरी चीज होती है जूते आपके जूते बिल्कुल सही फिटिंग के होने चीए ज़्यादा टाइट या फिर ज़्यादा धीले जूते से आपको चोट लगने का डर होता है इन बातों को ध्यान में रख्या आप आराम से रणिंग के health benefits से ले सकते हैं तो भाई लोगों सीधी सी बात है रणिंग करोगे तो फाइदे ही मिलेंगे नुकसान तो कुछ है नहीं मतलब जो भी है पाने को है खोने को कुछ भी नहीं है